जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके चैनल एवी box office में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे class of 83 फिल्म के पूरे दोस्तों 22 दिनों के ओटीटी box office collection के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करने वाले हैं आश्रम फिल्म के 12 दिनों के ओटीटी box office collection के बारे में। और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि ये दोनों फिल्में अब तक कर चुकी है कितने करोड़ रुपए का कलेक्शन। साथ ही साथ में दोस्तों फिल्म का बजट कैसा है, स्क्रीन प्ले कैसा है और दोस्तों ऑडियंस ने कितने रिव्यू दिए हैं इस फिल्म को। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर आप Bobby Deol के एक बहुत बड़े फैन हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी न्यूज़ की तरफ। वेल फ्रेंड, अगर हम बात करें सबसे पहले class of 83 की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह फिल्म काफ़ी शानदार है और शानदार फिल्म होने के साथ साथ में ऑडियंस इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रही है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म की काफ़ी तारीफ सुनने के लिए मिल रही है क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के अंदर Bobby Deol की एक्टिंग काफ़ी ताबड़तोड़ देखने के लिए मिल रही है। वहीं पर दोस्तों इस फिल्म के अंदर हमको Bobby Deol एक कोच के रूप में नजर आते हैं जो कि पांच सिपाहियों को अपने तरीके से फुल ट्रेनिंग देते हैं और दोस्तों उनको एक काफ़ी शानदार पुलिस ऑफिसर बनाना चाहते हैं। वहीं पर दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट करा है अतुल जी ने और दोस्तों इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है गौरी खान, शाहरुख खान और दोस्तों गौरव वर्मा ने। वहीं पर दोस्तों यह फिल्म हम सबके बीच में 21 अगस्त 2020 में रिलीज करी गई थी। अगर दोस्तों बात करें तो दोस्तों यह फिल्म हम सबके बीच में बनाई गई है 32 करोड़ के बजट में। चलिए दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की शानदार ओपनिंग ली थी 9 करोड़ 24 लाख रुपए की। वहीं पर इस फिल्म ने अपने तीन दिनों में कमा लिए थे 14 करोड़ 15 लाख रुपए। यानी कि दोस्तों इस फिल्म का तीन दिनों का ओटीटी कलेक्शन हो चुका था 33 करोड़ उनसाठ लाख रुपए। वहीं पर अगर हम बात करें दोस्तों इस फिल्म के पहले हफ्ते के कलेक्शन की तो दोस्तों इस फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन हो चुका था बासठ करोड़ चौवालीस लाख रुपए। वहीं पर अगर बड़े फिल्म के दूसरे हफ्ते के कलेक्शन की तरफ तो दोस्तों इस फिल्म का दूसरे हफ्ते का कलेक्शन हो चुका था तिरासी करोड़ चौरानवे लाख रुपए। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें इस फिल्म के तीसरे हफ्ते के कलेक्शन की तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने तीसरे हफ्ते का कलेक्शन कर लिया था लगभग पाँच करोड़ दस लाख रुपए का। इसी के साथ में दोस्तों इस फिल्म का अभी तक का टोटल ओटीटी कलेक्शन हो चुका है सत्तासी करोड़ बीस लाख रुपए। तो दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट मात्र बत्तीस करोड़ रुपए है, वहीं पर दोस्तों इस फिल्म ने सत्तासी करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया। यानी कि दोस्तों काफ़ी जल्द यह फिल्म 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी और दोस्तों ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हो जाएगी। वहीं पर दोस्तों अगर हम बड़े दूसरी वेब सीरीज यानी कि आश्रम की तरफ, तो मैं आपको बता दूं कि आश्रम फिल्म एक काफ़ी शानदार वेब सीरीज है जो कि हम सबके बीच में काफ़ी शानदार तरीके से MX player के ऊपर रिलीज़ करी गई है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म को हम सबके बीच में काफ़ी शानदार तरीके से रिलीज़ करा गया है और इस फिल्म के अंदर आपको अपहरण, सत्याग्रह और राजनीति जैसे कई सारे दृश्य देखने के लिए मिल जाएंगे। वहीं पर दोस्तों इस फिल्म के अंदर आपको Bobby Deol एक बाबा के रूप में नजर आ रहे हैं और दोस्तों इस फिल्म का नारा है जप नाम। जी हाँ दोस्तों, बाबा निराला इस फिल्म के आधार के ऊपर बताए जा रहे हैं और साथ ही साथ में यह स्टोरी राम रहीम के ऊपर भी जोड़ी जा रही है। अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म के डायरेक्शन की तो इस फिल्म को डायरेक्शन दी है प्रकाश झा ने और दोस्तों इस फिल्म को हम सबके बीच में 20 करोड़ के बजट में बनाया गया है। चलिए दोस्तों अगर बड़े फिल्म के कलेक्शन की तरफ तो मैं आपको बता दूं कि ये फिल्म आस्था के ऊपर जोड़ी गई है और दोस्तों इस फिल्म के अंदर आपको भक्ति के साथ में भ्रष्टाचार भी देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बड़े फिल्म के कलेक्शन की तरफ तो दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की शानदार ओपनिंग ली थी 3 करोड़ 55 लाख रुपए की। वहीं पर फिल्म ने अपने दूसरे दिन कमाए थे 8 करोड़ रुपए और तीसरे दिन का कलेक्शन करा था संडे का 10 करोड़ 30 लाख रुपए का। इसी के साथ में फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में 47 करोड़ 75 लाख रुपए का कारोबार कर लिया था। वहीं पर अगर बड़े दोस्तों फिल्म के दूसरे हफ्ते के कलेक्शन की तरह तो दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते में कलेक्शन करते हुए लगभग 62 करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया था। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के 18वें दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों ये फिल्म अपने 18वें दिन काफ़ी शानदार कलेक्शन करते हुए लगभग 4 करोड़ 30 लाख रुपए तक का कारोबार कर रही है, जिसकी वजह से इस फिल्म का अभी तक का ओटीटी कलेक्शन हो चुका है 72 करोड़ रुपए। तो दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट मात्र 20 करोड़ रुपए है और फिल्म ने 70 करोड़ तक का बजट आंकड़ा पार कर दिया, यानी कि दोस्तों फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। यानी कि दोस्तों Bobby Deol एक बार फिर से बॉलीवुड के अंदर कमबैक कर चुके हैं, वो चाहे से class of 83 फिल्म हो या फिर वेब सीरीज आश्रम हो। पर दोस्तों इससे एक बात साबित हो चुकी है कि Bobby Deol का परिवार यानी कि दोस्तों देओल परिवार हम सबसे किसी से कम नहीं है। वैसे दोस्तों अगर आप इन दोनों फिल्मों को देख के आ चुके हैं तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये दोनों फिल्में कैसी लगी। चलिए दोस्तों जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।